हे गाइस welcome back कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी मैं आपके लिए एक बहुत ही यूजफुल वीडियो लेकर आई हूँ, जिसे देखने के बाद आप बोलोगे, काश ये सारी ट्रिक्स हमें पहले पता होता। सिलाई से जुड़े एक से बढ़कर एक टिप है जो आपके हमेशा काम आएंगे, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखिएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट के साथ दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हम सभी के घर में रील रखने का बॉक्स होता है और आपने देखा होगा उसके अंदर इस तरह से सामान भरा पड़ा रहता है। रीलें कहीं होती हैं, सुई कहीं होती है, इंची टेप कहीं होती है। तो इसे रखने का बहुत ही बढ़िया तरीका मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जिससे ये प्रॉब्लम आपको कभी नहीं होगी और आपका डब्बा भी बिल्कुल खाली खाली सा लगेगा। अभी दोस्तों मैंने लिया है यहाँ पर डबल टेप। डबल टेप लेने के बाद दोस्तों इसको ना हम इस तरह से कट कर लेंगे और हमारा जो बॉक्स है ना यहाँ पर आपको इस तरह से इसको चिपका देना है। ये देखिए, अब दोस्तों रील के ऊपर वाले हिस्से में हमें इस तरह से कट लगा देना है। किसी चाकू वगैरह से इस तरह से आप कट लगा दीजिए। ये कट हम क्यों लगा रहे हैं, जैसे हमारा धागा उलझ जाता है ना, तो इस तरह से आप जो कटा हुआ भाग है ना, अगर इसमें इस धागे को फंसा दोगे तो आपकी रील दोस्तों कभी भी नहीं उलझेगी। कितनी सारी भी रील आप इकट्ठी करके रख लो। तो ये देखिए, निकालना बहुत आसान है। जब यूज़ कर लें तो इस तरह से इसके अंदर आपको इसको फंसा देना है। बस इस तरह से मोड़ दीजिए। और देखिए मैं क्या कर रही हूँ, ये जो डबल टेप है ना, इसी में देखिए इसको फिक्स करती जा रही हूँ। तो जितनी भी मेरी रीलें हैं ना, सब में मैंने इस तरह से कट लगाया हुआ है पहले से ही, ठीक है। तो इस तरह से कट लगाकर और मैं क्या कर रही हूँ, इसको इस तरह से इसमें लगाती जाऊंगी। दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया आइडिया है, इससे आपकी रील भी बहुत अच्छे से सुरक्षित रहेंगी, एक दूसरे में उलझेंगे नहीं और आपका डब्बा बहुत अच्छे से खाली खाली लगने वाला है। तो सब जगह दोस्तों हम इसी तरह से इस टेप को लगाकर जितनी भी रीलें हैं ना आपके पास लगा लीजिए। अगर ज़्यादा है तो पास पास लगाइएगा, ठीक है। तो मैं भर देती हूँ, इसके बाद आपको दिखाती हूँ। ये देखिए दोस्तों, सारी रीलों को मैंने इस तरह से लगा दिया है और ये रीलें बिल्कुल भी फिसल के नहीं गिरेंगी, अच्छे से खड़ी रहेंगी। अब दोस्तों इसका ये जो डब्बा है ना, इसमें भी हम एक जुगाड़ करने वाले हैं। यहाँ पर भी हम डबल टेप लेंगे दोस्तों और डबल टेप को इसके ऊपर वाले हिस्से में काट कर लगा देंगे। इसका मैं कैसे यूज करने वाली हूँ ये भी दिखाती हूँ। अब दोस्तों हमारी जो सुइयां होती हैं, आपने देखा होगा वो इधर उधर पड़ी रहती हैं, तो इसमें आप अच्छे से इसको चिपका दीजिए। इससे दोस्तों आपकी सुइयां हैं आसानी से आपको मिल जाएंगी और बिल्कुल ये छूट के गिरती नहीं है। अब ये जो डब्बा है इसमें आप अपना छोटा मोटा सामान जैसे धागा डालने की मशीन और इसकी ये जो सिटिल वगैरह है, छोटे छोटे जो पेचकस है उनको रख दीजिए, या कोई भी छोटा मोटा सामान है उसको रखने के बाद इस बॉक्स को आप बंद कर दीजिए। अब दोस्तों जो इंची टेप है ना, ये भी आपने देखा होगा इधर उधर घूमता रहता है, पूरा उलझ जाता है, तो इसको भी मैं अच्छे से पहले इकट्ठा कर लूंगी। और इकट्ठा करने के बाद दोस्तों जो ऊपर वाला हिस्सा है ना इसका, यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है, एक रबड़ बैंड लेना है और रबड़ बैंड को इस तरह से हम फंसा देंगे। ये देखिए दोस्तों, जब भी आपको यूज़ करना है यूज़ कीजिए और इसके बाद ये जो रबड़ बैंड है ना, इसको इस तरह से आप फंसा दीजिए, जिससे ये एकदम बिखरेगा नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने अच्छे से फिक्स हो गया है। तो मैं दिखाती हूँ, इस तरह से हटाइए, यूज़ कीजिए, ठीक है। यूज़ करने के बाद बढ़िया से इसको पैक करके आप रख दीजिए। ये भी बहुत ही बढ़िया जुगाड़ है, तो इसको भी यूज़ करके ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तब देखिए मैंने इसको अच्छे से फिक्स कर दिया है। अब मैं इसको इसके अंदर रख दूंगी।
अब दोस्तों यहाँ पर मैंने एक चौकोर कागज लिया है और कागज लेने के बाद इस तरह से कोन के जैसे हम इसको बनाकर तैयार कर लेंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अच्छे से इसको चिपका देंगे। कैसे यूज करूंगी ये भी मैं आपको बताती हूँ। अब नीचे से हम क्या करेंगे, इस तरह से कैंची से इसको कट कर देंगे, ठीक है। अभी मैं इसको चिपका देती हूँ और इसके बाद दिखाती हूँ कैसे मैं इसको यूज करने वाली हूँ। तो इसका यूज हम करने वाले हैं अपने घर में जो हमारी सीजर है उसको रखने के लिए। इससे दोस्तों आपकी सीजर सुरक्षित रहेगी, कभी भी उसमें जंग नहीं आएगी। ये देखिए अच्छे से पैक हो गई है और इसको भी आप उसी डब्बे के अंदर रख दीजिए। अभी आप देखिए सारी चीज़ें हमारी व्यवस्थित हो गई हैं, सीजर भी हमारे अच्छे से रख गई है और जो रीले थी और जो सुई थी वो भी अच्छे से यहाँ पर फिक्स हो गई है। अब ये डब्बा हमारा बिल्कुल बिखरा बिखरा नहीं लग रहा है दोस्तों। जब भी आपको कुछ सामान चाहिए इस तरह से खोल कर निकाल लीजिए। I hope दोस्तों ये ट्रिक आपको अच्छा लगा हो। दोस्तों कई बार हमारे घर में हमारी जो machine होती है, अगर हम थोड़ा सा भी खुला रहने दें या बहुत दिन हमें यूज़ किए हो जाए तो उसमें बहुत सारी गंदगी फंस जाती है। तो दवाई के पैकेट से मैं इसको साफ़ करना आपको बताऊंगी, साथ ही दवाई के पैकेट को कैसे हम यूज़ कर सकते हैं अपनी machine पर ये भी मैं आपको बताऊंगी। तो ये देखिए इस तरह से इसका जो नुकीला वाला हिस्सा है ना, इसको डालकर आप इस तरह से जब machine की सफाई करोगे दोस्तों तो जितनी भी इसमें गंदगी फंसी हुई होगी वो बहुत ही आसानी से निकल जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये ट्रिक बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, ये देखिए। तो दोस्तों इस तरह से जितना भी कूड़ा कचरा होता है ना, बहुत आसानी से इस दवाई के पत्ते से आप निकाल सकते हैं, जिसे हम जो पोंछते हैं ना तो ये कचरा जो है निकलता नहीं है। ये देखिए, ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा नुकीला होता है तो जितनी भी गंदगी होती है बड़े अच्छे से निकाल देता है, ठीक है। दोस्तों एक दवाई के पैकेट का यूज़ मैं और आपको बताने जा रही हूँ, वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। दोस्तों कई बार हमारी जो machine होती है उसमें जो हमारी सुई होती है इसकी धार बहुत जल्दी आपने देखा होगा टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है, कपड़े पकड़ने लगती है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने लिया है दवाई का पैकेट और जो अल्मोनियम वाले आते हैं ना वही आपको लेना है। इस तरह हार्ड जो हो रहती है प्लास्टिक वो आपको नहीं लेनी है। ये बहुत ही अच्छे रहते हैं। जब भी आपको अपनी जो सुई है उसकी धार को तेज़ करना है दोस्तों तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो खाली वाला हिस्सा है ना, मैं क्या करूँगी अपनी सुई को इस तरह से इसके ऊपर चलाऊंगी, ठीक है। धीरे धीरे आपको चलाना है दोस्तों। इस तरह से करने से इसकी जो धार है ना बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो जाती है। जो सुई आपने देखा होगा उसकी नोक इधर उधर हो जाती है ना, वो भी अच्छे से सेट हो जाती है। देखिए बस कुछ नहीं करना है, खाली पत्ते पर आपको इस तरह से चलाना है, ठीक है। बस ध्यान रखिएगा प्लास्टिक वाला पत्ता नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए दोस्तों, ठीक है, बहुत ही अच्छा ट्रिक है दोस्तों, इसको भी आप यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। जो भी आपकी नोक टेढ़ी मेढ़ी हो गई होगी ना वो भी बहुत अच्छे से एकदम सीधी हो जाएगी। I hope दोस्तों ये ट्रिक भी आपको अच्छा लगा हो। दोस्तों यहाँ पर मैंने गैस जलाई है और गैस पे इस तरह से मैं ब्रश को गर्म कर रही हूँ। क्यों गर्म कर रही हूँ ये आपको आगे पता चल जाएगा। तो देखिए इस तरह से हमें इसको गर्म कर लेना है और गर्म करने के बाद जैसे ये थोड़ा सा गर्म होता है इस तरह से इसको मोड़ देना है। बस एक दो मिनट ही हम इसको रखेंगे, इतने में ही ये अच्छे से सेट हो जाएगा।
ये देखिए दोस्तों, ये अच्छे से यहाँ पर सेट हो चुका है, आप देख ही पा रहे होंगे। चलिए कैसे यूज़ करना है मैं दिखाती हूँ। कई बार दोस्तों हम क्या करते हैं, machine को ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं और ज़्यादा यूज़ ना करने के कारण हमारी जो machine होती है उसमें बहुत सारे गंदगी जाला हो जाता है। इस ब्रश को यूज़ करके दोस्तों आप बहुत ही आसानी से अपनी machine को साफ़ कर सकते हैं। जहां पर भी दोस्तों आपका हाथ नहीं पहुंचेगा ना, ये ब्रश बहुत ही आसानी से उन सारी जगहों पर सफाई कर देगा। इस तरह से जो हमारे पुराने ब्रश हैं उनका भी यूज़ हो जाता है दोस्तों। यहाँ देखिए मेरा हाथ नहीं पहुँचता, लेकिन ये ब्रश कितने अच्छे से यहाँ पर सफाई कर रहा है। जो भी आपके पास ब्रश पड़ा हो ना ख़राब, आप इस तरह से उसको यूज़ कर लीजिएगा, है ना। बहुत ही बढ़िया सा ट्रिक दोस्तों, तो इसको भी आप यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। पुराने ब्रश का भी यूज़ हो जाएगा और machine भी अच्छे से साफ़ हो जाएगी। बस साफ़ करने के बाद इस तरह से इसको इसी के अंदर रख दीजिए, दोबारा फिर से ज़रूरत पड़े तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, है ना। बहुत ही बढ़िया सा ट्रिक दोस्तों। कई बार हम क्या करते हैं, सिलाई करते हैं और सिलाई करते करते हमें इस तरह से कपड़े को निकालना पड़ता है और बार बार कैंची से धागे को काटना पड़ता है। इसके लिए एक बहुत ही बढ़िया सा जुगाड़ लेकर आई हूँ जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, जिसमें आपको कैंची को बार बार यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर आपको दोस्तों लेना है एक कंघा, ठीक है। कंघा लेने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको कट कर लेना है, ठीक है। अब इसको भी मैं यहाँ से अलग कर दूंगी दोस्तों, तो किसी कैंची वगैरह से या चाकू वगैरह से अच्छे से इसको अलग कर दीजिए। दोस्तों इसके आगे वाले साइड में ना इस तरह से हमें क्या करना है, एक होल बनाकर तैयार कर लेना है। किस तरह से मैं यूज़ करने वाली हूँ इसे, चलिए आगे देखते जाएंगे। तो इस तरह से देखिए मैं यहाँ पर अच्छे से होल बना दे रही हूँ। तो किसी भी नुकीली चीज़ से बढ़िया से इसमें आप गोल गोल एक होल बनाकर तैयार कर दीजिए। अब दोस्तों देखिए मैंने यहाँ पर लिया है ब्लेड और ब्लेड को इस तरह से हमें आधा आधा तोड़ लेना है। इसका हम बहुत अच्छे से यूज़ करने वाले हैं। तो देखिए इस तरह से हम क्या करेंगे, कंघे पर फेविक्विक की मदद से या ग्लू गन की मदद से अच्छे से इसको चिपका लेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा फेविक्विक लिया है मैंने और बस इसको इस तरह से मैं सेट कर दूंगी जिससे अच्छे से चिपक जाए। तो ये देखिए दोस्तों अच्छे से ये सेट हो चुका है और किस तरह से हम इसे यूज़ करेंगे चलिए दिखाती हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों इसका ये वाला जो बोल्ट है ना, इसको हमें खोल लेना है। अब बस इस कंघे को दोस्तों हमें यहाँ पर अच्छे से फिक्स कर देना है। तो ये देखिए किस तरह से मैं कर रही हूँ, सेम इसी तरह से। ये देखिए हमने इस बोल्ट को अच्छे से इस कंघे में फिक्स कर दिया। होल भी आपको उतना ही बड़ा बनाना है जिससे ये जो बोल्ट है ना अच्छे से यहाँ पर फिक्स हो जाए। ये देखिए कितने अच्छे से यहाँ पर ये अटैच हो चुका है। अब देखिए किस तरह से मैं यूज़ करने वाली हूँ। बहुत ही यूजफुल ट्रिक है जो आपको जीवन में हमेशा ही काम देने वाली है। दोस्तों जब हम सिलाई करते हैं तो आपने देखा होगा बार बार धागा काटने के लिए, तोड़ने के लिए हम या तो हाथ से तोड़ते हैं या फिर कैंची का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इससे आप बहुत आसानी से बिना कैंची का यूज़ किए इस तरह से धागे को काट सकते हैं। और दोस्तों इसे हमने बोल्ट से कसा हुआ होता है, इसलिए आराम से जब यूज़ ना करें तो आप इसको ऊपर भी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूव हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ इस तरह से। तो दोस्तों ये ट्रिक बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है, आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए देख लेते हैं अपना अगला ट्रिक। दोस्तों सुई में धागा डालने के लिए इस तरह का machine आपको मार्केट में मिल जाएगा, लेकिन अगर हम इसे घर पे फ्री में बना लें तो कैसा रहे।
तो दोस्तों इसके लिए आपको लेना है यहाँ पर एक रुपया, एक रुपया ले लीजिएगा। और इसके बाद आपको लेना है दोस्तों यहाँ पर झाड़ू ले सकते हैं आप या कोई भी पतला सा तार वो ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर झाड़ू का यूज़ कर रही हूँ, ये भी बहुत ही ज़्यादा टाइट रहती है, मतलब जल्दी से टूटती नहीं। आप प्लास्टिक के जो झाड़ू का बाल होता है ना वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसको हमने मुड़ा दिया है, मुड़ा के बस हमें क्या करना है, टेप से इसको अच्छे से चिपका देना है। ये देखिए अच्छे से ये फिक्स हो गया। चलिए यूज़ करके दिखाती हूँ। ये देखिए दोस्तों बहुत ही आसानी से इसे इस तरह से सुई में धागा पड़ जाता है, आप देख ही सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको डाल कर दिखा रही हूँ। तो इस तरह से डालने के बाद आपको क्या करना है, धागे को लेना है और इसके अंदर डाल देना है। तो है ना दोस्तों बहुत ही यूजफुल आइडिया, इसको भी आप यूज जरूर कीजिएगा। I hope दोस्तों आज के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आए होंगे। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। तो कल फिर से मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, और आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।